नमस्कार, मैं हूं काजल मिश्रा, स्वागत है आपका N1Live पर। आइए नजर डालते हैं हिमाचल प्रदेश की मुख्य खबरों पर। कीरतपुर मनाली फोर लेन के उद्घाटन से पहले ही सुरंग नंबर 2 के पोर्टल 1 के सामने करीब 1 फीट तक धंस गई सड़क। सुरंग के मुहाने और जगह जगह पर हुआ है भारी भूस्खलन, जिससे सड़क को पहुंचा है नुकसान। यातायात के लिए अभी बंद है फोर लेन का यह हिस्सा। वहीं प्रशासन ने दिया तर्क कि भारी बारिश से फोर लेन को पहुंचा है नुकसान, जबकि लोग फोर लेन की गुणवत्ता पर उठा रहे हैं सवाल। सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने आपदा प्रभावित लोगों को वित्तीय सहायता बढ़ाए जाने पर किया है ट्वीट। सीएम ने दी जानकारी कि राज्य सरकार ने बढ़ा दी है मुआवजा राशि, जिससे आपदा से प्रभावित लोगों को मिली है काफी राहत। विशेष मानदंडों के तहत 7 से 15 जुलाई के बीच आई बाढ़, बादल फटने और भूस्खलन से प्रभावित परिवारों को प्रदान की जाएगी वित्तीय सहायता। कालका शिमला धरोहर रेलवे ट्रैक पर 6 अगस्त तक के लिए सभी ट्रेनें कर दी गई हैं स्थगित। सोलन और कालका के बीच रेल ट्रैक पर जगह जगह पेड़ और पत्थर गिरने से ट्रैक प्रभावित होने के चलते लिया गया यह निर्णय। शिमला से सोलन तक ट्रैक को ट्रेनों के संचालन के लिए कर दिया गया है दुरुस्त। उत्तर रेलवे की शिमला और सोलन के बीच लोकल ट्रेन चलाने की भी है योजना। हिमाचल प्रदेश में कुदरत ने बरपाया हुआ है कहर। पहले हुई बारिश, अब हो रहा है भूस्खलन। भूस्खलन की वजह से रोड पर आ रहा है मलबा, ऐसे में रास्ते हो रहे हैं बंद। अब चंडीगढ़ मनाली नेशनल हाईवे मंडी पंडोह के बीच 2 दिन तक रहेगा बंद। हिमाचल में प्राकृतिक आपदा से हुए नुकसान का जायजा लेने बुधवार को प्रभावित क्षेत्रों में पहुंचेगा केंद्रीय दल। एक दल मंडी, कुल्लू व मनाली तथा दूसरा शिमला, सोलन व किन्नौर जिले का करेगा दौरा, लेगा नुकसान का जायजा। 19 से 22 जुलाई तक हिमाचल में प्रभावित क्षेत्रों के प्रवास पर रहेंगे यह केंद्रीय दल। अवैध भवन निर्माण करने वालों पर सख्ती से पेश आएगी सरकार। शिकायत मिलने पर इन लोगों की बिजली, पानी समेत छीन ली जाएगी तमाम मूलभूत सुविधाएं। नक्शा पास करवा कर ही करना होगा भवन का निर्माण। इसके लिए भवन निर्माण संबंधित इंजीनियर की रिपोर्ट होगी अनिवार्य। हिमाचल में मूसलाधार बारिश और बाढ़ आने से कई लोगों के ढह रहे हैं मकान। हिमाचल प्रदेश के लिए सबसे ज्यादा तबाही मचाने वाला रहा साल 2023। तबाही का 50 साल का टूट गया रिकॉर्ड। मानसून ने एक सप्ताह में ही नुकसान के तोड़ दिए सारे रिकॉर्ड। एसडीएमए के अनुसार भारी बारिश से 4636 करोड़ रुपए की सरकारी व निजी संपत्ति हो चुकी है तबाह। सत्ता पक्ष को घेरने में कोई कसर नहीं छोड़ रही है बीजेपी। मानसून की एंट्री के वक्त विपक्ष ने मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू पर बरसात को लेकर तैयारियां नहीं करने के लगाए आरोप। अब नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने सुक्खू कैबिनेट के मंत्रियों पर आपदा में बचाव के लिए आए हेलीकॉप्टर के साथ सेल्फी लेने के लगाए हैं आरोप। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू मंगलवार को पैदल चलकर पहुंचे सचिवालय। इस दौरान उन्होंने स्कूली बच्चों और आम लोगों से भी की बातचीत। सुबह करीब 9 बजे सरकारी आवास ओकओवर से सचिवालय के लिए निकले थे मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री के साथ रास्ते में लोगों ने खिंचाई सेल्फी। लंबे समय से मुख्यमंत्री सुबह के वक्त ओकओवर से ही निपटा रहे थे सरकारी काम।
Himachal Pradesh में एक्टिव है मानसून और अगले 4 दिन भारी बारिश होने का जारी किया गया अलर्ट। राहत की है यह बात कि अब नहीं है रेड और ऑरेंज अलर्ट, लेकिन मौसम विज्ञान केंद्र शिमला ने 21 जुलाई तक बारिश होने का जारी किया है येलो अलर्ट। मैदानी और मध्यम ऊंचाई वाले कुछ स्थानों पर भारी बारिश और बादल फटने जैसी हो सकती हैं घटनाएं। तो ये थी हिमाचल प्रदेश की अब तक की मुख्य खबरें। ऐसी तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए N1Live।